Hello guys, welcome back to this channel. In this video we will talk about power sector. Power sector के बारे में बात करते हुए हम लोग Reliance Power को रिलेट करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करें Reliance Power के कल के सिचुएशन की, तो कल थर्सडे के दिन फोर्थ ऑफ फरवरी को कितना परसेंट ऊपर ये क्लोज होता है? 1.52% ऊपर क्लोज होता है। अगर देखें तो 3.30 की लास्ट क्लोजिंग के बाद 3.30 के ऊपर ही ओपन हुआ और 3.25 का लो बनाने के बाद 3.40 का हाई बनाता है। अगर आप देखें तो इसका अपर सर्किट बैंड लगा था 3.45 का, एनएसई के ऊपर की मैं बात कर रहा हूँ, और 3.15 का लोअर प्राइस बैंड लगा था। बीएसई के ऊपर अगर आप देखेंगे तो 3.45 का अपर प्राइस बैंड लगा, 3.49 का अपर प्राइस बैंड लगा था और 3.40 का हाई बनाता है और 3.27 का लो बनाता है। 3.35 के ऊपर क्लोज होता है। और बीएसई पे टोटल अगर आप वॉल्यूम चेक करेंगे तो seventy nine lakh six thousand six four hundred sixty three और जिसमें से अगर आप देखें तो 100% डिलीवरी। एनएसई के ऊपर ऊपर देखेंगे तो one crore forty seven lakh seventeen thousand one hundred ninety five, इसमें से अगर आप देखें तो 43% के आसपास डिलीवरी। और मार्केट कैप अगर आप देखें तो Reliance Power की मार्केट कैप है 939.72 करोड़ रुपए। तो आने वाले टाइम में क्या इसके अंदर सिचुएशन हो सकती है उसको हम लोग बात करेंगे उसके ऊपर। लेकिन सबसे पहले ग्राफ के ऊपर अगर आप देखेंगे तो लास्ट के फाइव डेज़ का चार्ट जो है आपके सामने मैंने लगा दिया और इससे हमें ये पता चलता है कि इसका कोई मूवमेंट नहीं है, ना तो अपर साइड है ना तो डाउन साइड है। ये एक बीच में कंसोलिडेट कर रहा है लास्ट के फाइव डेज से। लास्ट के वन मंथ का ग्राफ अगर आप देखें तो वन मंथ में हम कह सकते हैं कि इसके अंदर गिरावट है और गिरावट संभलती हुई नज़र आ रही है। अगर आप महीने भर में हाई देखें तो 3.95 का है जो कि सिक्स जनवरी 2021 को बनाया, और लो है 3.15 का जो कि 28 जनवरी 2021 को बनाया। लास्ट के तीन महीने के ग्राफ की सिचुएशन को अगर हम देखें तो अपने प्रीवियस हाई 4.25 जो कि 15 दिसंबर 2020 को बनाया था उसको हिट कर सकता है और वो इसके लिए इस बार क्रूशियल क्रूशियल रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकता है। आप देखें तो ये लो बनाया है 2.9 का 14 नवंबर 2020 को। ओके, तो सिचुएशन अब देखिए आने वाले मंथ्स में सुधरने का नाम जरूर लेंगी, क्योंकि ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ, मैं अपने मन से नहीं बोल रहा हूँ, ये बात जो है Power Ministry की तरफ से बोली गई है। आइए उन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे, लेकिन उससे उसके अलावा कुछ और स्टैटिस्टिक्स के ऊपर ध्यान देंगे। आइए देखते हैं।
तो सबसे पहली आ, हम लोग स्टैटिस्टिक की बात करें तो डिलीवरी परसेंट एनएसई और बीएसई का कंबाइंड अगर हम देखेंगे तो एनएसई और बीएसई का जो टोटल ट्रेडेड कंबाइंड वॉल्यूम है 22.6 मिलियन, जिसमें से 10.3 मिलियन क्वांटिटीज़ पर डिलीवरी के लिए उठा ली गई, यानी 45.6% जो है परसेंटेज ऑफ डिलीवरेबल क्वांटिटीज़ है। अब इसके अलावा बात करते हैं एक नेक्स्ट पैरामीटर जो कि है म्यूचुअल फंड्स का क्या इसमें रिएक्शन है। तो देखिए म्यूचुअल फंड्स के दिसंबर क्वार्टर के डेटा को मैं बताना चाहूँगा। दिसंबर के महीने में एक ऐसा म्यूचुअल फंड है जो होल्ड करके बना हुआ है, इसके अलावा ना तो कोई न्यू म्यूचुअल फंड बायर है ना तो कोई सेलर है। ऐसा मैं बताना चाहूँगा लास्ट के पाँच महीने छः महीने के अंदर ऐसा हम लोगों को देखने को मिला है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर। ओके, इसके अलावा अगर आप देखें तो इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न जो कि बहुत ज़रूरी है, हम लोगों को पता होना चाहिए कि कब क्या हो रहा है। सैडली आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे दिसंबर 2020 के क्वार्टर में प्रमोटर्स ने अपनी स्टेक को डाउन किया है। 15.9% की स्टेक के साथ प्रमोटर बने थे सितंबर का क्वार्टर में, जबकि दिसंबर क्वार्टर के अंदर 9.1% की स्टेक हो गई है, घट गई है। जिसमें से अगर 9.1% में से देखें तो 17.91% जो है प्लेज है, यानी गिरवी रखी गई है। एफ I I's यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की बात करें तो Reliance Power के अंदर 1.5% की स्टेक के साथ सितंबर क्वार्टर में थे और इस दिसंबर क्वार्टर जो एंड हुआ है 1.6% के साथ, यानी 0.1% से अपनी स्टेक को बढ़ाया है। वहीं डी I I's की बात करें डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की, तो इन्होंने अपनी स्टेक को थोड़ा सा कम किया है, 0.7% डाउन किया है। 6.7% के साथ बने थे और इस क्वार्टर में 6% के साथ बने हुए हैं। पब्लिक शेयर होल्डिंग की बात करें तो 75.9% से बढ़ करके 83.4% हो जाती है। अब हम लोग बात करते हैं कुछ टेक्निकल पैरामीटर्स की। तो सबसे पहले बात करेंगे आरएसआई की। तो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स जो है 47.3% के साथ होल्ड कर रहा है, जो कि बुलिश सिग्नल को आने वाले टाइम में रिप्रेजेंट कर रहा है, क्योंकि ओवरबॉट जोन से थोड़ा सा ही ऊपर है, राइट। तो सिचुएशन रिवर्स होती हुई हमें देख सकती है। एमएफआई की बात करें यानी मनी फ्लो इंडेक्स की, तो 64.2 वैल्यू के साथ होल्ड है। वहीं अगर हम बात करें एमएसीडी की, तो एमएसीडी 0.1 पर 0.1 के साथ है माइनस में, जो कि बिलो सिग्नल है, एमएसीडी बिलो सिग्नल है। और इसके अलावा अगर आप देखें तो एटीआर 0.2 है, एडीएक्स 15 है, आरओसी 11.8 है। वैसे बहुत सारे पैरामीटर्स हैं, लेकिन अब रेजिस्टेंस और सपोर्ट की अगर हम बात कर लें तो थोड़ा सा हम लोगों को आइडिया लगेगा कि क्या हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में। तो रेजिस्टेंस अगर हम देखें तो रिलायंस पावर के लिए जो पहला रेजिस्टेंस है 3.40 का है। अगर आप देखें, देखा होगा आपने तो एनएसई के ऊपर 3.35 का आई थिंक हाई बनाया था, अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया, लेकिन रेजिस्टेंस है उसके ऊपर 3.4 के ऊपर, याद रखना है इसे। इसके ऊपर 3.50 का एक और रेजिस्टेंस है और उसके ऊपर 3.60 के ऊपर इसको स्ट्रगल करना पड़ सकता है। वहीं डाउन साइड पर अगर आप Support देखेंगे तो 3.20 के ऊपर है और उसके नीचे Support है 3.1 का और उसके नीचे है 3.00 का। ओके, तो आइए और कुछ बातें करते हैं। अब सीधे न्यूज़ की बात करते हैं कि Power Ministry की तरफ से ऐसी क्या बातें बताई गई हैं और क्या ऐसा डेटा रिलीज़ किया गया है, आइए उसको जानते हैं। ओके, तो हम लोग Power Ministry की तरफ से जो बातें बताई गई हैं उसको हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले क्या डेटा रिलीज़ किया गया है powersector से जुड़ा हुआ, उस डेटा के ऊपर आपको फोकस करना होगा और उसको मैं बताऊंगा, रिलेट करूंगा आर पार से। ओके ओके नाइस। सबसे पहले बात करें तो इंडिया, इंडिया के अंदर जो पावर कंजम्पशन का डेटा है, पावर जो कंजम्पशन हमारे देश के अंदर हो रहा है, उसके अंदर हमें 6% की ग्रोथ देखने को मिली है दिसंबर क्वार्टर के अंदर। जो कुछ हुआ होगा मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जनवरी 2021 की बात कर रहा हूँ। जनवरी जो अभी मंथ हमारा बीता है नए साल का, इसके अंदर जो टोटल पावर कंजम्पशन का डेटा निकल के आया है 140, सॉरी, 111.43 बिलियन यूनिट्स, जो कि अगर आप देखें तो जनवरी 2020 के अंदर 105.15 बिलियन यूनिट्स था। तो अगर आप कंपेयर करेंगे तो लगभग 6% की आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ दिखाई दे रही है पावर कंजम्पशन के अंदर। पीक पावर डिमांड, अब पावर कंजम्पशन बढ़ेगा तो पावर डिमांड भी बढ़ेगी डेफिनेटली। तो यहाँ पे पावर डिमांड, डिमांड के अंदर भी हमें 11% की ग्रोथ देखने को मिली है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। 189.64 गीगावाट की टोटल पावर डिमांड थी जनवरी 2021 में, जस्ट अभी पिछले मंथ में। जबकि अगर आप जनवरी 2020 में कंपेयर देखेंगे तो 170.97 गीगावाट की डिमांड थी। परसेंटेज, परसेंटेज चेंज देखेंगे तो 11% की हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है। इस डेटा को लेकर के एक्सपर्ट्स या एनालिस्ट्स का क्या कहना है उसको भी सुनिए, सुनिए, जरूरी है सुनना। उसके आधार पर हम बात करेंगे आर पार के बारे में।
ओके, तो यहाँ पे एक्सपर्ट्स का मानना है कि जो ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है सिक्स परसेंट की पावर कंजम्पशन के अंदर, ये ऑल टाइम हाई वैल्यू को डेमोन्स्ट्रेट कर रही है। और इससे एक चीज़ तो साफ-साफ पता चलता है कि जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं हमारे देश के अंदर, वो प्री पैंडमिक लेवल्स को अचीव करने में पूरी तरीके से कामयाब होती हुई नज़र आ रही हैं और आने वाले टाइम में उसके ऊपर जा सकती है जो हमारी पावर डिमांड है और पावर कंजम्पशन है। ओके, एनालिस्ट्स का मानना है यहाँ पे कि पावर की जो डिमांड है आने वाले कुछ महीनों के अंदर बहुत ज़्यादा ग्रो करके ऊपर जाएगी। लास्ट वीक, अभी इसी लास्ट हफ्ते Power Ministry, जिनका नाम है पावर मिनिस्टर आर के सिंह, इन्होंने अनाउंस किया था कि जो पावर की डिमांड है वो आने वाले कुछ महीनों में हमें 200 गीगावाट से ऊपर जाती हुई दिखाई देगी। जी हाँ, 200 गीगावाट एक, एक, एक बेंचमार्क है जिसके ऊपर निकल जाने की डिमांड हमें आ, सुनने को मिल रही है Power Ministry की तरफ से, जिनका नाम है आर के सिंह। गवर्नमेंट ने आपको पता है नेशन वाइड लॉकडाउन इम्पोज कर दिया था, है ना, मार्च ट्वेंटी फिफ्थ ट्वेंटी ट्वेंटी से। तब से लेकर के अ, जो है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हमारे देश के अंदर कम होती गई और कम होती गई, जिसकी वजह से पावर की जो डिमांड है, कंजम्पशन है, खपत जो है वो गिरती गई और उसका रिज़ल्ट हमें देखने को मिला powersector की अलग-अलग दिग्गज कंपनियों में और Reliance Power के अंदर भी। तो मेरा मानना है कि अगर रिलायंस अगर powersector जो है बूम करता है, अगर ऊपर जाता है, माना कि सीधे नहीं जाएगा, राइट, लेकिन हाँ जे कर्व लेता हुआ ज़रूर आपको, जे कर्व लेता हुआ ज़रूर आपको इस तरीके से दिखाई दे सकता है। तो मेरा, मुझे ऐसा लगता है कि अगर powersector ग्रो करेगा तो Reliance Power उसी सेक्टर का एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा है। Reliance Power को कमज़ोर मत समझना, इसकी स्टॉक प्राइस थ्री पॉइंट समथिंग में है तो क्या, इसके अंदर इक्विपमेंट्स बहुत है, खजाना है इसके पास, इसके पास इक्विपमेंट की कमी नहीं है, बहुत दम है इसके इक्विपमेंट्स में। इसके अंदर बस कमी ये है कि इसके पास जो है ना फंक्शनल उस उतने ही इक्विपमेंट को पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट फंक्शनल बनाना ये एक थोड़ा चैलेंजिंग हो सकता है, लेकिन इक्विपमेंट की कमी नहीं है। आपको याद रख, नोटिस करना चाहिए Reliance Power के अंदर तो मेरा मानना है कि आर पार Reliance Power जो है आने वाले मंथ्स में अगर इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हमारे देश में बढ़ेंगी तो मशीनरी का कारोबार बढ़ेगा, सिस्टम बढ़ेगा, बिजनेस बढ़ेगी, लोगों की ज़रूरतें बढ़ेंगी और इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए पावर का होना उतना ही इम्पोर्टेंट है जिस तरीके से एक इंसान को ज़िंदा रहने के लिए खाना खाना ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी मशीनरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बिना पावर के नहीं चल सकती है और पावर को सप्लाई कंसिस्टेंटली करना इन्हीं कंपनीज का काम है, जिसमें से Reliance Power भी एक की फैक्टर उभर सकता है, राइट। मैंने आपको कई बार वीडियोस के जरिए अपडेट करने की कोशिश करी है कि Reliance Power के अंदर दम है, ये चाहे तो अपने पोर्टफोलियो को बेस्ट बना सकती है और अपने और सारे कर्जे जितने हैं एडीएजी ग्रुप के ऊपर वो चाहे तो चुका सकती है, लेकिन बस वही है, पोटेंशियल की कमी तो नहीं है लेकिन हुनर की कमी शायद हो सकती है, क्योंकि इसको फंक्शनल बनाना एक, एक, एक बिजनेस माइंडेड होने के बराबर है, जो कि मुझे लगता है कि अनिल अंबानी के अंदर थोड़ा सा कम है, राइट। तो उसको सुधारने की ज़रूरत है और अगर वो सुधरेगा तो डेफिनेटली सिचुएशन बदल सकती है, एडीएजी ग्रुप का भाग्य बदल सकता है Reliance Powerltd को लेकर के। मेरी बातों को आके सुनने के बाद आप ज़्यादा जोश में ना आ जाइएगा, क्योंकि मेरी बातें मैं आपको एक्सेप्ट करता हूं, मैं अपने आप से कि मैं गलत भी हो सकता हूं, मेरी बातें भी गलत प्रूव हो सकती हैं, राइट। तो कुछ भी स्टेप लीजिएगा आप सोच समझ करके और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के ऊपर लीजिएगा। मेरी बातों को बस आप समझ सकते हैं, उसके ऊपर आप अपनी एनालिसिस कर सकते हैं और वो सही हो तो आप उसके, आ, उसको फॉलो कर सकते हैं, राइट। करना नहीं है, कर सकते हैं, it's all up to you, right. तो मुझे जो लगता है मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया, Power Ministry की तरफ से जो बातें बताई गई, जो, अ, पावर कंजम्पशन और डिमांड को लेकर के जनवरी महीने का डेटा रिलीज़ किया गया, उस डेटा से ये हमने पता किया कि जब पावर डिमांड और कंजम्पशन बढ़ेगा तो इस इन कंपनीज़ की अ, जो डिमांड है, इनके प्रोडक्ट्स की जो डिमांड है वो भी बढ़ेगी और उसको लेकर के मुझे इसके अंदर ग्रोथ दिखाई देती है आने वाले कुछ मंथ्स में, राइट। तो आपको क्या लगता है, what do you think, let me know in comment box. Okay, तो आप लोगों को भी बताना है और जो कुछ आगे इससे सिचुएशन इमर्ज होती है आपको ज़रूर अपडेट मिलेगी। For that you need to connect this, uh, we, you need to, uh, subscribe this channel and press the bell icon for getting notifications. Last thing I would like to say, and that is, if anybody is interested to open Demat or trading account, there is a link in description box of this video. Click on that link to open your account in Upstox. See you next time in next video. Take care.